नमस्कार दोस्तों, फिलहाल वर्ल्ड कप की फाइनल में मिली हार का गम टीम इंडिया पूरी तरह से भुला नहीं पाई है। और दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलियाई टीम ने तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबला में भारतीय टीम को टी ट्वेंटी इतिहास के सबसे शर्मनाक हार देकर जले पर नमक छिड़कने का कार्य कर दिया है। और अब ऐसे में ऑस्ट्रेलिया टीम को चौथे टी ट्वेंटी मुकाबला में हराकर इस पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज पर कब्जा जमाने के लिए भारतीय टीम की नई प्लेइंग इलेवन का ऐलान हो चुका है, जिसमें नया कप्तान और नया प्लेयर्स हम सभी को देखने को मिलेगा। और तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में टीम इंडिया की ओर से फ्लॉप साबित हुए खिलाड़ियों को टीम इंडिया में दीपक चाहर और श्रेयस अय्यर समेत चार नए खिलाड़ी देखने को मिलेंगे। और अब चौथे टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए भारतीय टीम के प्लेइंग इलेवन पूरी तरह से बदल चुकी है। चलिए तो दोस्तों जानते हैं आखिर ऑस्ट्रेलिया टीम को चौथे टी ट्वेंटी मुकाबला में कुचलकर इस टी ट्वेंटी सीरीज पर कब्जा जमाने के लिए भारत की कौन सी नई प्लेइंग इलेवन का ऐलान हुआ है। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबला में भारत को मिली शर्मनाक हार का जिम्मेदार कौन है? नीचे कमेंट करके अपनी कीमती राय जरूर दें। और साथ ही साथ आप भी चाहते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी जल्द से जल्द भारतीय टीम का कोच बने तो हमारी इस वीडियो को दिल से एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला गुवाहाटी के मैदान पर खेला गया, जहां पर भारतीय बल्लेबाजों ने पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन विकेट के नुकसान पर दो सौ तेईस रनों का विशाल लक्ष्य ऑस्ट्रेलिया टीम के सामने रखा। और यह मुकाबला लगभग भारतीय टीम जीत ही चुकी थी, क्योंकि आखिरी के दो ओवर में ऑस्ट्रेलिया टीम को उनचालीस रनों की दरकार थी, जिनको बनाना लगभग नामुमकिन था। लेकिन फिर मैदान में ग्लेन मैक्सवेल का तूफान देखने को मिला। आपको बता दें अड़तालीस गेंदों में ग्लेन मैक्सवेल ने आठ चौके और आठ गगनचुंबी छक्कों की मदद से एक सौ चार रनों की नाबाद पारी खेली और इस मुकाबले को पांच विकेट शेष रहते ही जीत लिया। और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारतीय टीम के अपना चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला एक दिसंबर को छत्तीसगढ़ के रायपुर में शाम सात बजे से खेलना है, जिसके लिए टीम इंडिया के प्लेइंग इलेवन पूरी तरह से बदल चुकी है और भारतीय टीम के नए कप्तान का भी ऐलान हो चुका है। आपको बता दें कि चौथे और पांचवें टी ट्वेंटी मुकाबला में भारतीय टीम के कमान भारतीय टीम के अनुभवी बल्लेबाज श्रेयस अय्यर संभालते हुए नजर आएंगे, जिन्हें टी ट्वेंटी कप्तानी का काफी बेहतरीन अनुभव है। इन्होंने आईपीएल में काफी बार कप्तानी भी कर चुके हैं। और तीसरे टी ट्वेंटी में मिली ऐतिहासिक हार के बाद चौथे टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए टीम इंडिया की गेंदबाजी यूनिट पूरी तरह से बदल दी गई है। चलिए तो दोस्तों बात करते हैं टीम इंडिया के प्लेइंग इलेवन की, जिसमें टीम इंडिया की ओपनिंग जोड़ी में यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ देखने को मिलेंगे, क्योंकि टीम इंडिया को पावर प्ले में एक तूफानी शुरुआत दिलाने के लिए जाने जाते हैं और ये दोनों ही बल्लेबाज काफी शानदार लय में चल रहे हैं। जहां एक तरफ यशस्वी जायसवाल ने शुरुआती दो टी ट्वेंटी मुकाबले में अपनी तूफानी बल्लेबाज के दम पर कंगारुओं गेंदबाजों के होश उड़ा दिए थे, तो वहीं तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबला में ऋतुराज गायकवाड़ ने शतक लगाकर टीम इंडिया को इस सीरीज में चैंपियन बनाने का दावा ठोक दिया है। और भारतीय टीम की मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज में एक बड़े बदलाव के साथ तीसरे नंबर पर भारतीय टीम के कप्तान श्रेयस अय्यर खेलते हुए नजर आएंगे, जो काफी बेहतरीन बल्लेबाज के लिए जाने जाते हैं।
और ये सिर्फ और सिर्फ तूफानी बल्लेबाज ही करना जानते हैं। हाल में ही वर्ल्ड कप में इन्होंने अपने फॉर्म में क्या ही लाजवाब वापसी की है और 11 मुकाबले खेलकर वर्ल्ड कप में इन्होंने 530 रन बनाए हैं। और चौथे नंबर पर 360 डिग्री के नाम से मशहूर सूर्य कुमार यादव खेलते हुए नजर आएंगे, जिन्होंने तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबला में काफी खराब कप्तानी की, जिसके चलते टीम इंडिया को हार झेलनी पड़ी। लेकिन ये काफी बेहतरीन बल्लेबाज हैं जो टीम इंडिया को एक बेहतरीन स्कोर तक पहुंचाने का काबिलियत रखते हैं। और अब सूर्य टीम इंडिया की ओर से उपकप्तानी की कमान संभालते नजर आएंगे। और पांचवें नंबर पर टीम इंडिया के विकेट कीपर बल्लेबाज ईशान किशन देखने को मिलेंगे, जो कि काफी बेहतरीन बल्लेबाज है और फिलहाल ईशान किशन काफी शानदार लय में चल रहे हैं और लगातार टीम इंडिया के लिए अपने तूफानी बल्लेबाज के दम पर रन बरसा रहे हैं। और छठवें नंबर पर टीम इंडिया के फिनिशर कहे जाने वाले रिंकू सिंह बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे, जिन्होंने अब तक क्या ही शानदार बल्लेबाजी की है और लगातार तूफानी बल्लेबाजी करते हुए भी हमेशा टीम इंडिया के लिए नोट आउट गए हैं। और रिंकू सिंह अपने तूफानी बल्लेबाजी के दम पर टीम इंडिया को कोई भी हारा हुआ मुकाबला जिताने का काबिलियत रखते हैं और चेस करने में अब तक रिंकू सिंह का काफी शानदार रिकॉर्ड रहा है। तो वहीं टीम इंडिया के ऑलराउंडर्स में एक बड़े बदलाव के साथ अक्षर पटेल और वाशिंगटन सुंदर को टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन में खेलने का मौका मिला है। और अक्षर पटेल अब तक अपने गेंदबाजी और बल्लेबाजी से इस सीरीज में कुछ खास कमाल नहीं कर दिखाए हैं। और वाशिंगटन सुंदर को इस सीरीज में पहली बार खेलने का मौका मिला है, जिनके शामिल होने के बाद टीम इंडिया के गेंदबाज और बल्लेबाज दोनों में ही मजबूत नजर आ रही है। और अगर भारतीय टीम की गेंदबाजी की बात किया जाए तो स्पिन गेंदबाजी में रवि बिश्नोई का खेलना पूरी तरह से तय है। तो वहीं भारतीय टीम के तेज गेंदबाजी में कुछ बड़े बदलाव करते हुए दीपक चाहर और आवेश खान को टीम इंडिया में खेलने का मौका मिला है। दरअसल आपको बता दें कि मुकेश कुमार की शादी है, इसलिए वे घर को गए हुए हैं और तिलक वर्मा, अर्शदीप सिंह और प्रसिद्ध कृष्णा को टीम इंडिया के प्लेइंग इलेवन से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है।